तो दोस्तों youtube के दो नए update आए हैं Monetization से रिलेटेड और दोनों update इंपॉर्टेंट है। इन अपडेट्स को आपको जानना चाहिए अगर आप एक YouTuber हैं तो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं अपडेट्स के बारे में बताऊंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है Tyagi g tech channel. Video पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों अब बात करते हैं सबसे पहले वाले update की। पहले क्या होता था कि बहुत सारे लोगों का चैनल Monetization हो जाता था और Monetization होने के बाद वो उस पर लंबे टाइम तक कोई भी वीडियो अपलोड नहीं करते थे। बट अब दोस्तों youtube का कहना है कि अगर आपका चैनल Monetization हो जाता है और Monetization होने के बाद आप छः महीने तक कोई भी वीडियो या कोई भी कम्युनिटी जो पोस्ट होता है वो नहीं डालते अपने चैनल पे, तो आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन कर दिया जाएगा। जी हाँ, ये चीज़ ध्यान रखें, छः महीने तक अगर आप अपने चैनल पे एक्टिव नहीं रहते, लगातार छः महीने आप डीएक्टिव रहते हैं, तो आपका चैनल डिमोनेटाइजेशन कर दिया जाएगा। और दूसरा जो update है वो इससे भी ज़्यादा खतरनाक है। तो दूसरे update का क्या कहना है youtube का कि भाई पहले क्या होता था कि जब आप एक बार चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट कर लेते थे तो आपका चैनल Monetization हो जाता था। उसके बाद आप अगर वीडियो डालते थे, आपका वीडियो नहीं भी चल पाता था तो कोई दिक्कत वाला बात नहीं था, आपका चैनल, अ, Monetization, अ, चलता रहता था, कोई दिक्कत नहीं होती थी Monetization में। बट अब दोस्तों youtube का कहना है कि अगर आपका चैनल Monetization हो जाता है और प्रत्येक वर्ष चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम आपका चैनल नहीं बना पाता तो भी आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन हो जाएगा। थोड़ा ध्यान से समझिए इस update को। मान लीजिए कि मेरा चैनल Monetization है, अगर एक साल के अंदर कभी भी तीन सौ पैंसठ दिन में आपका चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम आपके चैनल पे नहीं बन पा रहा है Monetization के बाद भी, तो आपका चैनल डीमोनेटाइजेशन कर सकता है youtube। ये youtube का कहना है। तो आप मुझे बताइएगा कि आपको ये update कैसे लगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी तरीके से समझ आ गए होंगे update. फिर भी अगर कोई डाउट हो तो मुझे बता देना, मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आई और लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for watching.